hii friends, हम बनाएंगे मिर्ची बड़ी। बड़े को कट लगाने के बाद आप लोगों को समझ आएगा कि कितने परफेक्ट तरीके से बड़ा बन करके तैयार हुआ है। रेसियो सही ना ले तो कट लगाते वक्त मिर्च के ऊपर की लेयर निकल जाएगी। आप अंदर की फीलिंग भी देख सकते हैं। आप इसी प्रकार की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो indian's kitchen queen को सब्सक्राइब करके मेरी फैमिली के मेंबर्स बन जाइए। आइए हम बड़े बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हरी मिर्च को हमें अच्छे से धुल करके साफ़ कर लेना है। ये बड़ी मिर्च ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है। स्पाइसी वाली छोटी सब्जी मिर्च से बड़े बनकर तैयार नहीं हो पाते हैं। हमने थोड़ी सी कलरफुल मिर्च लिया है क्योंकि ये देखने में सुंदर लग रही थी। आप हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इनको बीच में से कट लगा देते हैं। वैसे तो मिर्च तीखी नहीं रहती, पर इनके बीजों को आप निकालना चाहते हैं तो निकाल भी सकते हैं। इसी प्रकार हमारे पास जितनी भी मिर्च हैं सभी में कट लगा करके सीड्स वगैरह निकाल कर हम तैयार कर लेते हैं। मिर्च तैयार करने के बाद साइड में रखते हैं और बड़े का घोल बना करके तैयार कर लेते हैं। डेढ़ सौ ग्राम के जितना बेसन ले लेंगे, क्वांटिटी कम या ज़्यादा मिर्च के हिसाब से कर सकते हैं। आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हाथों से क्रश करके अजवाइन को डाल देंगे। ये डाइजेस्टिक होता है और जिन लोगों को एसिडिटी वगैरह रहती है प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करता। वन टीस्पून क्यूमन सीड्स डाल देंगे। दो छोटी चम्मच रिफाइंड ऑयल गरम करके डालेंगे, इससे बड़े क्रंची बनेंगे। सभी चीज़ों को मिक्स करते हैं, थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालते हुए घोल बना करके तैयार करेंगे। घोल बनाते समय इकट्ठा पानी कभी यूज़ ना करें, वरना घोल पतला भी हो सकता है या लम्स वगैरह भी छूट जाते हैं। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल देंगे, अच्छे से घोलेंगे। इस घोल को आप मिर्च कट करने के पहले भी बनाकर रख सकते हैं। घोल तैयार है, बड़े की स्टफिंग बनाकर तैयार करते हैं। गैस ऑन करने के बाद पैन को गरम करते हैं। दो से तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल के डाल देते हैं। ऑयल के गरम होने के बाद सौंफ और जीरे डालकर क्रिकल होने देंगे। हमने इकट्ठा ऐड कर लिया है, आप अलग-अलग भी डालना चाहें तो डाल सकते हैं। Chopped garlic, green chilli and onion डाल दीजिए। आपने बड़े वाली मिर्च के बीज निकाल कर रखे हैं, फेंकना नहीं चाहते तो यहाँ पर उन्हें भी डाल सकते हैं। थोड़ा सौटे करते हैं। एक पिंच अदरक का टुकड़ा है, इसे भी ग्रेट करके डाल देते हैं।
मसालों को अच्छे तरीके से भूनेंगे ताकि मसाले कच्चे ना रहें। कच्चे मसाले हीकते हैं और पके हुए मसालों की खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। सब्जी का टेस्ट दुगना हो जाता है। एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डाल देंगे। जो लोग स्पाइसी पसंद करते हैं तो यहाँ लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। एक छोटी चम्मच वाइट विनेगर का यूज़ किया है। यहाँ अमचूर पाउडर, नींबू का रस वगैरह भी डाल सकते हैं। उबले हुए आलूओं को मैश करके डाल देते हैं। इन आलूओं को मसाले के साथ अच्छे तरीके से भूनेंगे ताकि सब्जी बहुत ही अच्छी टेस्टी बने। आलूओं में लम्स वगैरह है तो पोटैटो मैशर की मदद से इन लम्स को आप तोड़ सकते हैं, अच्छे तरीके से मैश कर सकते हैं। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और सबसे बढ़िया टेस्ट के लिए धनिया पत्ती को डाल दीजिए। एक बार फिर से मिक्स कर देते हैं। लो जी, सब्जी तो हमारी तैयार हो गई है, बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। हमने जो मिर्च काट करके रखे थे सब्जी के साथ भर करके तैयार करते हैं। हम एक मिर्च को उठाएंगे, आलू की सब्जी को लेंगे और जितनी भी मिर्च में बन सकती है इसे अच्छे से फिल कर देंगे। आप स्पून की मदद भी ले सकते हैं। आलू के मसाले को भरने के बाद मिर्च में हम नाइफ की मदद से दो कट लगा सकते हैं। कट लगाने से क्या होगा कि जब हम बाइट्स लेंगे तो ये आसानी से टूट जाएंगे। आप मेरी इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। कट लगाने के बाद आप देख सकते हैं कि इसमें ना ही कोई मसाला निकला है और ना ही किसी प्रकार का स्क्रैच आया है। हम दूसरी मिर्च को भी भरकर और कट करके बताते हैं। यहाँ पर एक बात और कहना चाहेंगे, मिर्च के डंठल को आप बिल्कुल भी ना निकालिएगा, इससे मिर्च को पकड़ने में आसानी होती है। इसी प्रकार सभी मिर्चों को तैयार कर लेते हैं। हमारा घोल भी तैयार है और मिर्च भी। तो मिर्च के डंठल को पकड़ करके अच्छे तरीके से घुमाएंगे ताकि घोल मिर्च में अच्छे तरीके से लटपटा जाए, लपट जाए। जब आप मिर्च को घोल में डुबाएं उस समय आपका ऑयल गरम रहना चाहिए, तो इसे गर्मा गर्म ऑयल में डाल दीजिए। एक बार में जितने बड़े हो सके उतने ही बड़े आप डालिए, वरना ये एक दूसरे से चिपक जाएंगे और बेसन निकल जाएगा। पहले गरम ऑयल में बड़ों को डालना है, इसके बाद मीडियम फ्लेम कर देना है ताकि मिर्च भी अंदर से सिक जाए, वरना मिर्च कच्ची रह जाएगी तो बड़े अच्छे नहीं लगेंगे।
जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तब आप एक एक करके सभी बड़ों को निकाल सकते हैं। इसी प्रकार सभी बड़ों को सेक करके तैयार कर लेंगे। बड़े तो हमने बना करके तैयार कर लिए हैं, इनको अपनी मनपसंद चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। मेरे रेसिपी वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, आपको सीखते हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। बाय बाय, फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ।